हेलो फ्रेंड्स, आप I A S daily static M C Q discussion series में आपका स्वागत है। हम आज अपने डिस्कशन में कला संस्कृति के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उससे जुड़े हुए जानकारियों पर डिस्कशन करेंगे। चलिए हम आज का अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। हमारे डिस्कशन का पहला प्रश्न क्या कहता है? Indian National Trust for Art and Cultural Heritage यानी कि इंटेक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिए गए हैं, आपको सही कथन की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है, इंटेक संस्कृति मंत्रालय के तहत भारत की विशाल प्राकृतिक निर्मित सांस्कृतिक विरासत की रक्षा संरक्षण के लिए एक जनादेश के साथ काम करता है। फ्रेंड्स, इंटेक एक ऐसा संस्थान है जो भारत में प्राकृतिक और सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण करने के दिशा में, रक्षा करने की दिशा में एक संस्थान के रूप में कार्य कर रहा है, लेकिन ये भारत सरकार के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय के तहत कार्य नहीं करता है। ये एक स्वायत्त संस्थान के रूप में कार्य करता है। ये एक गैर लाभकारी संस्थान के रूप में कार्य करता है, जिसका रजिस्ट्रेशन एक समाज के रूप में सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट अठारह सौ साठ के अंतर्गत किया गया है। पहला कथन इसलिए गलत होता है क्योंकि ये संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत कार्य नहीं करता है। हालांकि इसको संरक्षण करने का जो दायित्व दिया गया है वो प्राकृतिक और भारत की सांस्कृतिक विरासत को संरक्षण करने का कार्य दिया गया है और ये उसकी बखूबी निगरानी करने का कार्य कर रहा है। दूसरा कथन क्या कहता है? इंटेक के द्वारा अमूर्त विरासत के संरक्षण और संवर्धन का कार्य किया जाता है। मैंने अभी यही बताया कि इस संस्थान का उद्देश्य भारत के अमूर्त विरासत का संरक्षण करना, उनका संवर्धन करना ही है, इसलिए दूसरा कथन बिल्कुल सही है। तीसरा कथन क्या कहता है? संयुक्त राष्ट्र ने इंटेक को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के साथ विशेष परामर्श का दर्जा दिया है। जी हाँ, यह बिल्कुल सही है। इंटेक जो कि भारत में कार्य कर रहा है वो यूनेस्को के अंतर्गत जितने भी संरक्षित संस्थान हैं उनको संरक्षण करने के लिए, संयुक्त राष्ट्र के साथ संवाद करने के लिए, परामर्श करने के लिए भारत में इंटेक को ही चुना गया है। यानी कि तीसरा कथन भी बिल्कुल सही है। पहला गलत है, सही पूछा गया है, इसलिए ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। आप इसे ध्यान में रखेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट अठारह सौ साठ के अंतर्गत पंजीकृत एक गैर लाभकारी धर्मार्थ संस्थान के रूप में भारत में कार्य कर रहा है।
पूरे भारत में एक सौ नब्बे से ज़्यादा इसके कार्यालय हैं और पिछले इकतीस वर्षों में इसने भारत के प्राकृतिक और निर्मित विरासत जो कि अमूर्त हैं, जिसे सिर्फ फील किया जा सकता है, देखा जा सकता है, छुआ नहीं जा सकता, उनके संरक्षण और संवर्धन के क्षेत्र में मुख्य रूप से कार्य कर रहा है। दो हज़ार सात के बाद से लगातार इंटेक यूनेस्को के साथ विचार विमर्श करके भारत के अमूर्त विरासत को संरक्षित करने के क्षेत्र में कार्य कर रहा है। इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है, इसे भी आप याद रखेंगे, प्रश्न पूछा जा सकता है। हमारे डिस्कशन का दूसरा प्रश्न इसी से संबंधित है। प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन भारत में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत तत्व हैं जो मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की यूनेस्को की प्रतिनिधि सूची में शामिल किए गए हैं। आप जानते हैं अमूर्त विरासत सूची जिसको यूनेस्को के द्वारा तैयार की जाती है, उसमें भारत के तेरह ऐसे चीजों को शामिल किया गया है, सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित किया गया है, सूचीबद्ध किया गया है। तो उनमें से कौन से कौन से जो यहाँ चार दिए गए हैं उसमें से आपको पहचानना है। पहला कहता है कुटियट्टम, अगला कहता है रामलीला, फिर कालबेलिया और मुडिएट्टो। फ्रेंड्स आप याद कर लीजिए, ये चारों के चारों बिल्कुल अमूर्त विरासत सूची के अंतर्गत शामिल हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। जो अन्य तेरह हैं जिनमें से आपको याद रखना है वो वैदिक जप का परम वैदिक परंपरा जप, रामलीला, कुटियट्टम जो कि एक सांस्कृतिक संस्कृत का थिएटर है, केरल में किया जाता है, रमन्ना गढ़वाल हिमालय के क्षेत्र में आयोजित की जाने वाली एक धार्मिक त्योहार या फिर धार्मिक अनुष्ठान भी इसे आप कह सकते हैं। मुडिएट्टू ये भी एक प्रकार का थिएटर है। थिएटर का मतलब होता है एक प्रकार का रंगमंच जो लोगों के सामने प्रदर्शित किया जाता है, ये भी केरल के साथ जुड़ा हुआ है। कालबेलिया ये एक प्रकार का लोक नृत्य है जो राजस्थान में किया जाता है। छाऊ जो कि पश्चिम बंगाल, झारखंड और उड़ीसा में किया जाता है। लद्दाख का बौद्धिक मंत्रों का जाप ये मुख्य रूप से हिमालय के लद्दाख क्षेत्र, जम्मू कश्मीर और जहां पर भी बौद्ध धर्म के लोग रहते हैं उनके द्वारा ये किया जाता है। उसी प्रकार से संकीर्तन जो कि मणिपुर में किया जाता है। इसके साथ कुछ अन्य चीज जैसे कि संकीर्तन के अंतर्गत गायन, वहां पर बजाए जाने वाले नगाड़े और किया जाने वाला नृत्य ये भी शामिल किया गया है। पंजाब के ठठेरों के द्वारा बनाया जाने वाला एक विशेष प्रकार का बर्तन जो कि पीतल और तांबे का होता है, इसे भी शामिल किया गया है। योग, इसे अब भारत का हर नागरिक जानता है। नवरोज एक प्रकार का त्योहार है।
और कुंभ मेला जिसे सबसे लास्ट में शामिल किया गया है। आप इन तेरह के तेरह को याद रखेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपसे पूछा जाए अमूर्त सांस्कृतिक विरासत क्या होता है तो आप क्या कहेंगे? फ्रेंड्स, अमूर्त कहने का मतलब होता है जिसे आप, जिसका कोई मूर्त नहीं है, जिसको आप छू नहीं सकते, बस उसको आप संरक्षित करके रख सकते हैं। परंपरागत रूप से एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में उसे सिखाया जाता है। जैसे कि योग एक कला है जिसके प्रदर्शित की जाती है, जिसको सीखा जाता है। योग को आप छू नहीं सकते। वो इसी प्रकार की कुछ परंपरागत चीजें होती हैं, उनको अमूर्त कहा जाता है। मतलब एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक उनको संरक्षित करके रखा जाता है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। हमारे डिस्कशन का अगला प्रश्न क्या कहता है? प्राचीन भारत में संधारा मंदिर का क्या अर्थ है? संधारा हमने पिछले बार इसी से संबंधित एक अन्य प्रश्न को भी देखा था। आज आपको ये बताना है कि संधारा जो कि एक प्रकार की मंदिर की प्रकृति होती है, वो उसका क्या मतलब होता है। आपके दिए गए ऑप्शन में एक प्रदक्षिणा पथ के बिना, प्रदक्षिणा पथ के साथ, अगला कहता है जो सभी पक्षों से पहुंचा जा सकता है, और लास्ट कहता है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसे आप एक मैप के माध्यम से, एक चित्र के माध्यम से देखेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। देखिए, आप जानते हैं कि जितने भी भारत में मंदिर होते हैं उन मंदिरों में एक गर्भगृह होता है और उस गर्भगृह के में जो वहां मुख्य देवता होते हैं उनको विराजमान करवाया जाता है। तो जो मुख्य देवता होता है किसी भी मंदिर में, यहाँ ये मुख्य मंदिर नहीं, मुख्य मतलब गर्भगृह नहीं है, ये है। अब मान लेते हैं कि ये गर्भगृह है, यहाँ पर मुख्य देवता को विराजमान करवाया गया है। कोई व्यक्ति यहाँ पर प्रवेश करेगा, प्रवेश करने के बाद अंदर जाएगा, अंदर जाने के बाद अगर मंदिर के चारों ओर घूम घूम कर वापस से यहाँ पर आ जाता है तो उस प्रकार से बनाए गए मंदिर को क्या कहा जाएगा? उनको कहा जाएगा निर्धारा निर्धारा प्रकार का मंदिर। ठीक है, अगर कोई ऐसी मंदिर हो जिसमें गर्भगृह तक पहुंचा जाए सीधे सीधे और पूजा करने के बाद सीधे सीधे वापस आ जाया जाए, गोल घूमने की कोई प्रवृत्ति ना हो, तो इस प्रकार से निर्मित किए गए मंदिर को संधारा कहा जाता है। ठीक है, अगर एक और प्रकार की मंदिर होती है, वो क्या होता है, मान लेते हैं कि ये मंदिर का मुख्य गर्भगृह जो है वो यहां है। अब यहां तक पहुंचने के लिए इधर से भी प्रवेश कर सकते हैं, इधर से भी प्रवेश कर सकते हैं, इधर से भी प्रवेश कर सकते हैं और इधर से भी प्रवेश कर सकते हैं। तो इस प्रकार के मंदिर को क्या कहा जाता है? सर्वतोभद्र। हमने अपने पिछले डिस्कशन में इसे ही देखा था कि सर्वतोभद्र क्या होता है। यूपीएससी ने ऐसा प्रश्न पूछा है कि ये इसका क्या मतलब है, मतलब कुछ शब्द दे देती है और पूछती है कि इसका म, क्या मतलब है, तो आप ये ध्यान रखेंगे। अभी हमारा जो प्रश्न था वो क्या पूछ रहा था? संधारा का मतलब, मत, इसका मतलब है कि बिना प्रदक्षिणा पथ के, यानी कि ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। प्रदक्षिणा पथ कहने का मतलब बीच में यहां पर मुख्य देवता हैं विराजमान, यहां से गोल गोल घूमने की कोई व्यवस्था नहीं है, मतलब आप सीधे सीधे जाएंगे और सीधे सीधे वापस आ जाएंगे। तो इस व्यवस्था को क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा संधारा। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं आगे। देखिए ये जो संधारा मंदिर होता है ना, वो ऐसा होता है, ये मुख्य देवता का मंदिर है, यहां से गए, पूजा किए और यहीं वापस आ गए। बहुत दिक्कत होता है ऐसे जगहों पे जब भीड़ हो जाती है तो पूजा करवाने में। हमारे डिस्कशन का चौथा प्रश्न क्या कहता है, वचना साहित्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए हैं, आपको सही कथन की पहचान करनी है। पहला कथन क्या कहता है, यह तमिल के संगम साहित्य जितना पुराना है। जी नहीं, गलत है। अगला कहता है साहित्य के इस रूप में मुख्य शुद्ध गद्य के रूप में राजाओं की कहानी शा, शामिल है। यह भी गलत है, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। क्यों गलत है फ्रेंड्स? ये जो वचना है, वचना का मतलब होता है लोग जो बोलते हैं, जो कहा गया, किसने कहा कोई नहीं जानता है, लेकिन बस कहा गया मान लेते हैं। तो इस प्रकार से जो साहित्य थे उसको, इस प्रकार से जो चीजें थी जिनको पहले सिर्फ कहा जाता था मौखिक रूप से, उनको कुछ समय के बाद कन्नड़ साहित्य के अंतर्गत उल्लेखित किया जाता है, लिखा जाता है। और ये लिंगायत आंदोलन के अंतर्गत किया जाता है। कब किया जाता है? लगभग ग्यारहवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के आसपास। तो ये इसलिए पहला कथन गलत था कि वो संगम साहित्य बता रहा था, संगम साहित्य बहुत ज्यादा पुराना है और ये जो है वो ग्यारहवां बारहवीं शताब्दी के आसपास के हैं और वो लिंगायत आंदोलन से जुड़े हुए हैं। और सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रहा था? सेकंड स्टेटमेंट कह रहा था कि ये गद्य के रूप में है और राजाओं की कहानी है। जी नहीं, ये सिर्फ राजाओं की कहानी नहीं है, ये परंपरागत रूप से क्या प्रदर्शित किया जाता है, लोगों के द्वारा किस प्रकार के आचरण किए जाते हैं, उन सारी चीजों को लिखा गया है। राजा राज राजा रानियों की कहानियां नहीं लिखी गई हैं, तो इसलिए ये गलत हो जाता है। और ये गद्य के रूप में किए गए हैं, लिखे गए हैं ताकि इसे आसानी से समझा जा सके, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। वचन कहने का मतलब आप जान रहे हैं, वचन मतलब बोलना, वचन दे दिया तो ये क्या हो गया, मतलब एक तरह का कथन है। और उन्हीं कथनों को जो लिखा गया, जो कहानियों को लिखा गया, उसे ही वचना साहित्य कहा जाता है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। हमारे डिस्कशन का पांचवां और अंतिम प्रश्न क्या कहता है, अनुष्ठानिक थिएटर अंकिया नाट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चार कथन दिए गए हैं, सही कथन की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है कि यह उत्तर प्रदेश का पारंपरिक एकांकी नाटक है। देखिए, ये जो अनुष्ठानिक अंकिया नाट है ना, ये पारंपरिक रूप से किया जाने वाला एकल नाटक का रूप है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में नहीं किया जाता है, ये असम में किया जाता है। तो ये आप याद रखेंगे। ये जो अंकिया नाट एक थिएटर है, थिएटर कहने का मतलब क्या कि एक मंच होगा, एक स्टेज होगा, यहां पर नाटक का प्रदर्शन किया जाएगा, लोग इधर बैठेंगे और बैठकर नाटक देखेंगे। तो इस प्रकार के जो प्रदर्शन होते हैं उसको थिएटर कहा जाता है। तो जो ये अंकिया नाट है वो अनुष्ठानिक थिएटर तो है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में नहीं किया जाता है, ये असम में किया जाता है। हालांकि इसे एकल रूप से प्रदर्शित किया जाता है। तो ये पहला क्या हो जाएगा, गलत। पहले को गलत करने के बाद आपने ए और सी को एलिमिनेट कर दिया। अब आपके पास या तो बी आंसर होगा या तो डी। अगला क्या कहता है देखते हैं। इसकी शुरुआत सोलहवीं शताब्दी में संत शंकर देव के द्वारा की गई थी। ये बिल्कुल सही है, आप दोनों में देख लीजिए कॉमन लिखा हुआ है। चौथा भी बिल्कुल सही है, आपको तीसरे पे ध्यान रखना है क्योंकि ऑप्शन बी और डी में देखिए तो दो और चार तो कॉमन है, तीसरे में लेकर चुनौती है। तो दूसरा तो बिल्कुल सही हो गया। याद कर लीजिए कि सोलहवीं शताब्दी में शंकरदेव के द्वारा इसे शुरू किया गया था, फिर इसको आगे बढ़ाया जाता है। अगला तीसरा कथन क्या कहता है, इसमें भगवान राम के जीवन की घटनाओं को दर्शाया गया है। यही गलत है क्योंकि राम के बारे में यहां पे नहीं है, भगवान कृष्ण के बारे में प्रदर्शन किया जाता है। संकीर्तन आपने सुना होगा, वो भी भगवान कृष्ण से संबंधित है। तो अभी तो आप जाएंगे भारत के ईस्ट इंडिया में तो वहां पे हरे राम हरे कृष्ण का वो किया जाता है, कीर्तन किया जाता है। लेकिन जो अंकिया थिएटर था उसमें कृष्ण से संबंधित किए जाते थे और अभी भी किया जाता है। तो इसलिए तीसरा गलत हो जाता है क्योंकि यहां राम कहा गया है। अगला क्या कहता है, मास्क का उपयोग, थोड़ा साफ कर लेते हैं। मास्क का उपयोग विशेष अभिव्यक्तियों को चित्रित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है। अलग अलग जो रूप के प्रदर्शन किए जाते हैं उनको प्रदर्शित करने के लिए एक ही व्यक्ति करेगा, लेकिन मास्क को चेंज कर करके करेगा, तो इसलिए ये बिल्कुल सही है। चौथा, तीसरा गलत था, पहला गलत था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। देखिए इस प्रकार के प्रदर्शन किए जाते हैं, चाहे वो नृत्य प्रदर्शन हुआ या फिर इस प्रकार के हुए, तो ये सब किए जाते हैं, तो इसे आप देख सकते हैं। आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए। Thank you, thank you very much. P D F download करके प्लीज इसको तीन से चार बार रिवाइज कीजिएगा, इससे संबंधित प्रश्न आ जाता है, आपका हो जाएगा। Thank you.